haryana में विधानसभा के चुनाव जल्द घोषित होने और इससे पहले प्रदेश में तमाम यूनियन एसोसिएशन अपनी अपनी मांगों को लेकर सरकार के पास जा रही है और haryana के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कई यूनियन जो है उनकी मांगों को स्वीकार किया है और मांगें मान ली गई है। लेकिन इसी बीच अलग अलग यूनियनें हैं जो अपने अपने तरीके से अपनी अपनी मांगों को सरकार तक पहुंचा रही है। इसी बीच haryana का अलग हाईकोर्ट हो, haryana की अपनी अलग राजधानी हो, इसको लेकर भी एक मुहिम प्रदेश में चल रही है और इस मुहिम के तहत प्रदेश के अलग अलग जिलों में जाकर, कस्बों में जाकर लोगों से इसके लिए समर्थन जो है वो हासिल किया जा रहा है और अपनी राजधानी, अपना हाईकोर्ट के नाम से ये मुहिम प्रदेश में चल रही है। इस मुहिम की जो, इस अभियान की जो संयोजक है Bimla Chaudhary, वो इस वक्त मेरे साथ हैं। बातचीत करेंगे कि इस अभियान के पीछे क्या वजह है कि उनको इस अभियान को लेकर लोगों के बीच जाना पड़ा। मैम, अपनी राजधानी, अपना हाईकोर्ट एक मुहिम आप haryana में लेकर जा रही हैं, प्रदेश में कई जिलों में आप जा चुकी हैं, किस तरीके से इसका समर्थन मिल रहा है आपको और इसकी जरूरत क्यों पड़ी आपको?
आ, सबसे पहले तो आप सभी को मेरा नमस्कार। और सर कि इसलिए ज़रूरत पड़ी कि मेरे को यहाँ पे रहते हुए कम से कम पंद्रह सोलह साल हो गए हैं। तो सर यहाँ पे रह कर के मैंने कुछ चीज़ें महसूस की और मैं आती haryana से, सुदूर दक्षिणी haryana जिसको कह सकते हैं कि लोहारू से मैं आती हूँ। तो सर वहाँ से कुछ चीज़ों का मेरा तीस इकतीस साल का वहाँ का अनुभव रहा। वहाँ से जब चंडीगढ़ देखते तो थे तो एक दुआ की तरह लगता था कि काश आ, कभी हम चंडीगढ़ पहुँचे, अपने बच्चों को वहाँ पे पढ़ाएं। तो फिर यहाँ पर आकर के कुछ चीज़ें ऐसी देखी, आ, जिस पर्पज़ से हम यहाँ पे आए थे वो वाली चीज़ें यहाँ पे मिले नहीं। जैसे सर आप लोग भी नोट करते होंगे कि चंडीगढ़ में आ, बच्चों में कोई कॉम्पिटिटिव फीलिंग नहीं है। तो बच्चे ना तो यूपीएससी में निकल रहे हैं ना गेम्स में निकल रहे हैं। और फिर ओवरऑल जैसे कि देखते देखते ये पता चला कि कुल मिलाकर के ये haryana की अर्थव्यवस्था को प्रभावित कर रहा है, haryana की सेहत को प्रभावित कर रहा है यूटी यहाँ पे राजधानी होना। तो कई सारी ऐसी चीज़ें हुई, जैसे हमारे लोग यहाँ पर आते हैं, हमारे पास भी जैसे हमारे रिश्तेदार या मेरी ही तरह के मैं एक एग्जाम्पल हूँ, तो हम यहाँ पे बड़े हाईली रेंटेड घरों में रहते हैं। तो जो यहाँ पे आते हैं एग्ज़ाम वगैरह देने के लिए तो हम उनको चाहते हुए भी उनको हम सपोर्ट नहीं कर सकते, तो एक गिल्ट फील आता है। फिर फिर यूँ भी लगता है कि जो सोच करके हम यहाँ पे आए थे तो ऐसा कुछ हमारे को यहाँ पे मिला भी नहीं, लगा भी नहीं, बच्चे सुस्त होते जा रहे हैं। और मैं एक एग्जाम्पल हूँ, मेरे जैसे ऐसे मेरे ख्याल में 93 डिपार्टमेंट ऐसे हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के हैं, और उसके अलावा कुछ अलग ऐसे भी डिपार्टमेंट्स हैं पाँच दस जो इससे ज़्यादा भी हैं। और कम और ज़्यादा अगर मान लो किसी डिपार्टमेंट में सौ से ज़्यादा तो कम कर्मचारी नहीं होंगे, तो ज़्यादातर किसी में पाँच सौ हैं, सात सौ हैं। तो ऐसे संख्या अगर काउंट की जाए तो वो लाख तो नहीं होगी लेकिन पचास साठ हज़ार के राउंड ज़रूर होगी। और हर घर का खर्चा अगर किसी का मिनिमम पचास हज़ार है इस ट्राई सिटी में तो ज़्यादा तो डेढ़ दो लाख वाले भी होंगे जिनका पर मंथ खर्चा है। इस सबको अगर कैलकुलेट किया जाए तो एक गिल्ट फील यूँ आती है कि जब हमारे माँ बाप ने और इतनी गाड़ी खून पसीने की कमाई से हमारे को काबिल बनाया, पढ़ाया लिखाया, और जब हम उनकी मदद करने लायक हुए तब हम यहाँ पर आकर के बैठ गए। चाहे मैं बहू के रूप में हूँ तो भी गिल्ट आता है कि पीछे से बुजुर्ग हैं वो रुल रहे हैं, खेती बाड़ी भी रुल रही है, और मैं बेटी के रूप में हूँ या बेटे के रूप में हूँ तो भी एक गिल्ट फील आता है कि किस लिए यहाँ पर।
लेकिन मैम, ये आप जो राजधानी है अब चंडीगढ़ है और हमारा हाईकोर्ट है वो चंडीगढ़ में है। आप कह रहे हैं कि हम जब रोज़गार के लिए यहाँ पर आ गए, अब हमारे बुज़ुर्ग या हमारे परिवार यहाँ नहीं है, वो जिस जगह से हम संबंध रखते हैं वहाँ पर है। तो मैम अगर नई राजधानी या नया हाईकोर्ट बनेगा भी, वो भी तो किसी एक जगह बनेगा, और अगर उससे संबंधित रोजगार के लिए घर छोड़कर रहना पड़ेगा तो हमें उस जगह तो जाना ही पड़ेगा।
सर आप ये ठीक कह रहे हैं, क्योंकि फ़िलहाल जो चंडीगढ़ जो है ये हमारी टेरिटरी से बाहर है। पहली बात तो ये है कि यहाँ पर आकर के हम जो भी खर्चा करते हैं वो यूटी में जाता है, क्योंकि चंडीगढ़ पहले दिन से यूनियन टेरिटरी है। दूसरा कि हम सब लोगों के लिए ये दूर पड़ता है, तो यहाँ पर आने वाले हर आदमी को तीन या चार दिन तो काम से अगर आया है तो लग ही जाते हैं पहले दिन, क्योंकि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जैसी हैं हमारे haryana में, तो उस हिसाब से। दूसरी बात यहाँ पर फिर रहना, कोई आदमी काम से आए तो क्यों ना ये हमारे मतलब कुल मिलाकर के सर हमने ये काउंट किया कि दो सौ ढाई सौ के करीब लोग यहाँ पे हैं, जैसे नब्बे हमारे विधायक हैं, उन्हीं में से हमारे मंत्री जी हैं, मुख्यमंत्री जी हैं, तो पोर्टफोलियो को किन कितनों को मिलता है, पंद्रह बीस को मिलता होगा, उतने के ऑफिसर होंगे, पर कुल मिलाकर के मोटा मोटा सारा लमसम कर भी ले हैं तुम तो सर ढाई सौ के करीब लोग हैं जिनकी बदौलत ढाई करोड़ लोग यहाँ पर उनको आना पड़ता है। अगर यही ढाई सौ लोग अगर haryana के बीच में कहीं से भी कोई भी बीच बिचाले सी की जगह हो जहाँ से सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ किलोमीटर सबको रहा, तो लोग सुबह अपने काम से आए, शाम को अपने घर चले जाएं।
लेकिन अभी आप इस मुहिम को लेकर अपना हाईकोर्ट, अपना जो है वो हाईकोर्ट के साथ अपनी राजधानी को लेकर लोगों के बीच में गए हैं, आपने हस्ताक्षर अभियान चलाए या फिर लोगों से मुलाकात की, आप दक्षिण haryana के अंतिम छोर पे भी गए और आप जो वो हर जगह पर आप गए, तो ऐसे में लोगों का भी जो आपकी मुहिम है इसको कहीं समर्थन है? लोग चाहते हैं कि जो आप कह रहे हैं वो वाजिब बात है?
सर पहले मैंने अपने ही घर में बैठ कर के ये अड़ोस पड़ोस में चर्चा शुरू की, फिर मैंने अपने आसपास यहाँ चंडीगढ़ में रहने वाले लोगों से की, तो सर ये एक बड़ी कॉमन समस्या लगी कि हमारे जो बच्चे हैं वो सुस्त होते जा रहे हैं, जो हमें काम आता है वो भी नहीं आता उनको। और दूसरी बात ये भी है कि सबकी दुखती रगेगी ये तो मिले कि भाई दूर तो बहुत है। फिर तीसरी बात ये भी है कि जैसे कि एक बीच में बॉर्डर दो दो क्रॉस करने पड़ते हैं, एक चंडीगढ़ में जैसे एक चंडीगढ़ का ही बॉर्डर हो गया, एक उससे पहले डेराबस्सी और जीरकपुर का बॉर्डर है, तो ये बॉर्डर दो दो क्रॉस करने के लिए बाद में मतलब लोग कंफर्टेबल यहाँ पे ये श्योरिटी नहीं है कि लोग वहाँ के आएंगे तो यहाँ पे काम होएगा और उनको अगर रुकना भी पड़ेगा तो आ, उनके लिए ये कन्वीनियंट होगा, ये उनको महंगा भी बहुत पड़ता है और वक्त भी बहुत लगता है। तो शुरू में हो सकता है कि अब से पहले हमारी दूसरी प्राथमिकताएं रही होंगी, बिजली, पानी, सड़क, चिकित्सा, लेकिन आज वो सब चीज़ें हमारी मोटा मोटी सी लगभग हो चुकी हैं। और हम दूसरी बात ये भी है कि सर हम रिसोर्सफुल भी हैं आज, क्योंकि जब अकेला हमारा गुड़गांव अकेला सत्रह परसेंट जी एस टी दे रहा है, उसके बाद में हम कॉरपोरेट टैक्स भी दे रहे हैं, इनकम टैक्स भी दे रहे हैं, और इवन हमारा तो अगर किसान मुआवजा भी ले रहे हैं तो प्रीमियम उससे ज़्यादा दे रहे हैं। तो सर हमारे पास अगर पैसा हो, बजट हो, और जितना खर्चा, जैसे शुरू में मैंने बताया था कि ऑन एंड एवरेज साठ सत्तर अस्सी हज़ार लोग तो haryana के यहाँ पे रह रहे होंगे।
लेकिन लेकिन लोगों की समर्थन की बात हो रही थी कि जो मुहिम आप लेकर आगे गए, अभियान जो आपने शुरू किया, इस अभियान को समर्थन लोग कर रहे हैं क्या?
तो
लोग चाहते हैं क्या कि आप?
सर मैंने यही कहा कि ये सभी की दुखती रग मिली। सभी ये कहते हैं कि दूरी है, सभी ये कहते हैं कि भाषा की विभिन्नता के आधार पर ही हम अलग हुए थे और वो कल्चरल डिफरेंस है यहाँ पे। तो हमारे लोगों की जैसे जो अनपढ़ लोग आते हैं उनको तो वैसे ही यहाँ पे अगर फैमिली को ले भी आएँ तो उनकी भाषा ही नहीं मिलती, वो इसलिए कंफर्टेबल नहीं है। दूसरा कि हमारे ज़्यादातर खेती प्रधान एरिया है, तो यहाँ पर जैसे कि चंडीगढ़ की स्पोकन लैंग्वेज जो है वो है पंजाबी और ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है, और हमारे haryana की स्पोकन हरियाणवी है और ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी है। तो कल्चरल डिफरेंस से ही हम अलग हुए थे, वो आज भी है सर। और दूसरा फिर पूरे दुनिया के अंदर ऐसा कहीं पर भी नहीं है कि उसकी टेरिटरी से बाहर उसकी राजधानी हो। ये एक अधूरापन भी है, एक ये अपाहिजपना भी है। ये बुरा भी लगता है कि हमारी चालीस प्रतिशत किराए की राजधानी आज तक भी सत्तावन साल के बाद भी कम से कम सभी स्टेट राज्य पुनर्गठन एक्ट के तहत सभी स्टेट, हमारा फंडामेंटल राइट है कि सभी स्टेट्स को जिस दिन स्टेट का पुनर्गठन हुआ उसी दिन से उसकी सौ प्रतिशत राजधानी सुनिश्चित कर दी जाती है। तो हमारी क्यों नहीं है सत्तावन साल के बाद? ये ये पूर्णता तो होनी चाहिए, ये अधूरापन क्यों?
लेकिन मैम ये haryana का जो अलग हाईकोर्ट है या फिर अलग राजधानी है, ये राजनीतिक मुद्दे हैं। चूँकि चुनाव में जो है वो किस पार्टी को इसका फ़ायदा हो जाए, किस पार्टी को इसका नुकसान हो जाए, ये भी राजनीतिक जो ने जो दल हैं वो सोच समझ कर इन मुद्दों पर बात करते हैं। अलग हाईकोर्ट की बात आती है तो फिर जो है वो राजनीतिक दलों में आपसी जो बयानबाजी है वो सामने आती है। इसी तरीके से अलग राजधानी की बात आती है तो फिर वो बात सामने आती है। तो आपको लगता नहीं कि आपने तो एक ऐसी मुहिम शुरू कर दी जिसमें राजनीतिक लोगों का सपोर्ट मिलना बहुत मुश्किल है और बिना राजनीतिक सपोर्ट के ये मुद्दा हल हो जाएगा, ऐसी उम्मीद जो है वो क्या आप करते हैं?
सर मैं ये देख पा रही हूँ कि अभी जैसे कि हमारे को रातों को जगा जगा करके कैंडिडेट्स ये कहेंगे कि भाई हमारे को पाँच साल के लिए सेवा का मौका दो, तो कम से कम हम, मैं जनता के तौर पे बात कर रही हूँ, मैं जनता ही हूँ, तो कम से कम हमारे पास कोई मुद्दा तो हो कि भाई हमारी राजधानी हाई कोर्ट कर दो, इससे लाखों की संख्या में रोजगार जनरेट होंगे, जो कि आज haryana की एक बहुत बड़ी समस्या है बेरोजगारी, कि 21 साल से लेकर के 42 साल तक के बच्चों में सैंतीस प्रतिशत बच्चे बेरोजगार हैं। बेरोजगार हैं तो इसलिए नशाखोरी है, बेरोजगारी है तो इसीलिए बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि अगर बेरोजगार बच्चा नशा करेगा, नशा नहीं तो क्राइम करेगा, तो कुछ ना कुछ तो वो करेगा। तो ये इसको एक बड़े सॉल्यूशन के तौर पर लेकर के हम चल रहे हैं। तो अभी जैसे कि ये दौर है चुनावी, तो इस दौर के अंदर अगर पब्लिक डिमांड करेगी तो मेरे ख्याल में पॉलिटिशियन, सारी पॉलिटिकल पार्टीज अपने मैनिफेस्टो में लेंगी। और अगर सर अगर इसको किसी एक पार्टी ने अगर उठाया होता तो फिर तीन चार विरोध कर देती हैं, बाकी आ, सारी पब्लिक अगर इसकी डिमांड करेगी तो सर किसी भी आ, मुद्दे को, किसी भी विचार को अंजाम तक पहुंचाने के लिए चार स्टेज से गुजरना पड़ता है। पहले होती है अवेयरनेस, फिर होती है पब्लिक डिमांड, और उसके बाद में होती है डिसाइडिंग अथॉरिटी जो कि पॉलिटिकल will pay depend करती है, और चौथी होती है ब्यूरोक्रेसी का काम आता है कि इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी। तो जब पहले अवेयरनेस ही नहीं होगी, फिर पब्लिक डिमांड ही नहीं बनेगी, तो सर क्यों नहीं फिर करे, कैसे करेगी?
तो आप लोग आप लोग अवेयर करने के लिए लोगों के बीच में गए हैं, आपने मुहिम शुरू की है, तो आपको ये लगता है कि लोग अवेयर हो रहे हैं। दूसरा जो है वो अभी पिछले समय में मौजूदा जो सरकार है उन्होंने एक प्रयास किया कि चंडीगढ़ में ही दूसरी जगह ज़मीन लेकर हाईकोर्ट जो है आ, या फिर विधानसभा जो है उसके लिए बारे में विचार करना चाहिए। और विधानसभा के लिए तो काफ़ी आगे बढ़े, पत्राचार भी हुआ, भारत सरकार के पास भी बातचीत पहुंची, लेकिन इसके बाद haryana की जो विपक्षी पार्टी है कांग्रेस, उस उनकी तरफ से अन्य राजनीतिक दलों की तरफ से ये कहा गया कि हम चंडीगढ़ पे अपना हक नहीं छोड़ेंगे, हम चंडीगढ़ हमारा हक है, चंडीगढ़ से हम अपने विधानसभा को अलग शिफ्ट नहीं करेंगे। ये इस तरीके का विरोध हो गया और आप तो राजधानी ही अलग बनाने की बात कर रही हैं।
सर चंडीगढ़ ने कंडीशनल ये कहा कि चंडीगढ़ ने 12 एकड़ ज़मीन, जो कि आप गूगल पे भी देख सकते हैं, 12 एकड़ ज़मीन की भी डिमांड की, 500 करोड़ रुपए की भी। तो सर 500 करोड़ रुपए दे करके और 12 एकड़ ज़मीन अगर दे करके उसका नाम चंडीगढ़ रखना हो तो हम haryana के बीच में जगह बना करके उसका नाम चंडीगढ़ रख लेंगे, जैसे कि चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी रखी हुई है पंजाब में। और बात ये रही कि ये जो तीन बिल्डिंग है, चार बिल्डिंग है, जो भी बिल्डिंग है जो कि हम रेंट पे रह रहे हैं, ये हमारी रेंटल प्रॉपर्टी है। तो इन तीन चार बिल्डिंग्स को तो ये जो 40 प्रतिशत किराए की राजधानी, हम तो चाहते हैं कि ये 50 प्रतिशत हो। और ये जो बिल्डिंग्स हैं इनका तो मल्टीपल यूज हो सकता है, जैसे कि पंजाब यूनिवर्सिटी की तर्ज पे यहाँ पे haryana यूनिवर्सिटी हो सकती है। और मैं तो यही कहती हूँ कि चाहे बेशक हमारे ये ब्यूरोक्रेट्स हैं और हमारे पॉलिटिशियन हैं, चाहे स्पेशल इन्हीं के बच्चों के लिए यूनिवर्सिटी खोल दी जाए। मैं हक छोड़ने की सर हम बात नहीं कर रहे, हम तो सिर्फ लोगों की सुविधा के हिसाब से। अब जब आंध्रा में तीन राजधानी बनाने का प्रोविज़न चल सकता है तो हमारी डेट बन सकती है, एक एक फुल फ्लैश वहाँ बन सकती है, आधी यहाँ रह सकती है।
वो तो राज्य की जो क्षेत्रफल है या राज्य की जो जनसंख्या है उसके ऊपर आंध्र प्रदेश के साथ तुलना खैर हम नहीं करें, लेकिन haryana में जो है वो अभी सरकार ने एक और विचार किया था, जो मौजूदा सरकार है, haryana के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा था कि हाईकोर्ट में बहुत ज़्यादा मामले पेंडिंग है और हाईकोर्ट में बहुत ज़्यादा प्रेशर है, ऐसे में एक अलग बेंच जो है वो दक्षिण haryana के लिए शुरू की जा सकती है। इसके ऊपर एक मंथन हुआ, हालांकि वो अभी पाइपलाइन में है, अभी वो ज़मीन पर वो नहीं उतर पाया, पर लेकिन क्या आपको लगता है कि अलग बेंच अगर बनता है हाईकोर्ट का, ये भी रहे और एक अलग बेंच बने तो उससे भी लोगों को राहत मिलेगी?
सर जब ये haryana बना था, या haryana नहीं सॉरी, जब ये विधान हमारी हाईकोर्ट बनी थी तब ये ढाई सौ तीन सौ लोगों के बैठने की जगह के लिए बनी थी। अब यहाँ पर तेईस हज़ार रजिस्टर्ड वकील हो चुके हैं, तो ऐसे में तो ये बिल्डिंग बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन मांग रही है, बड़ी नाकाफ़ी हो चुकी है। एक बेंच से सर कैसे काम चलेगा? अकेले गुड़गांव के अंदर ग्यारह हज़ार नौ सौ बहत्तर वकील हैं पूरे haryana में, और वो भी रजिस्टर्ड। तो यहाँ पे जब ढाई सौ तीन सौ लोगों के बैठने की जगह तेईस हज़ार लोग हो चुके हैं, तो ऐसे में क्या होता है? ऐसे में यही होता है कि जब वकीलों के ही बैठने की जगह नहीं होगी तो हियरिंग कहाँ से होगी, हियरिंग नहीं होएगी तो डिसीजन कहाँ से आएंगे? फिर हमारे लोग हज़ारों रुपए का तेल दे करके, टोल के पैसे दे करके एक सिर्फ एक नई तारीख लेकर के जा रहे हैं। तो सर एक बेंच से तो काम तो नहीं चलना।
जी, तो मैम अभी जो है वो तमाम चीज़ें आप कर रहे हैं, इस मुहिम को लेकर आप आगे बढ़ रहे हैं, आ, लोगों का कितना समर्थन मिला वो तो आप कह रहे हैं कि लोगों की दुखती नस आपने पकड़ी है, लेकिन आपको क्या लगता है कि ये जो अब चुनावी महीना है, एक तरीके से जल्द चुनाव घोषित होने जा रहा है haryana में, विधानसभा के चुनाव का बिगुल जो वो कभी भी बज सकता है, ऐसे में आपको, ये मेरा अंतिम सवाल है, ऐसे में आपको क्या लगता है कि इस मुहिम को और ज़्यादा जोर इस मुहिम पर आप देने के लिए, या फिर आ, क्या किसी भी तरीके से सरकार के स्तर पर भी इस बातचीत को लेकर जाएंगे क्या, या कोई बातचीत मुख्यमंत्री या फिर विपक्ष की पार्टी जो है उनके साथ कि वो अपने चुनावी घोषणा पत्र में इस मुद्दे को रखें, क्या कुछ इस तरीके की रणनीति है आपकी इस मुहिम के तहत?
सर हम सभी को जनवरी में मेमोरेंडम देने लगे थे, सभी रूलिंग पार्टी, ओपोजिशन पार्टी, जो भी हमारे इलेक्टेड एम एल एज हैं, अभी पीछे एम पीज को भी दिया था, जो कैंडिडेट्स थे उनको भी दिया था। और आ, हम सब लगातार इसको मेमोरेंडम दिलवा रहे हैं हर जगह से, जहाँ पे भी हमारा अभियान जैसे जैसे ये फैलता जा रहा है, एक मुहिम बनता जा रहा है। लेकिन सर एक बात बताइए आपकी, ये एयरपोर्ट में 224 करोड़ रुपए चले गए ये चंडीगढ़ एयरपोर्ट में, जो कि दुनिया के नक्शे में haryana का तो नाम भी नहीं है, तो उससे क्या हासिल हुआ हमारे को? हमारे बताइए आप कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए कंफर्टेबल? हमारे सत्रह अठारह डिस्ट्रिक्ट के लिए तो सुविधाजनक ही नहीं है। इससे बेटर तो हम अपना हिसार का इंटरनेशनल एयरपोर्ट डेवलप कर लेते। तो सर कुछ ऐसी हैं ये जो चीज़ें हैं जो कि ये चीज़ें तंग करती हैं कि उस टाइम भी हम नहीं बोले, सिर्फ ये यूं ही रह गए रह गए। तो इस वक्त हमारे को कम से कम और डिमांड तो ये करनी चाहिए और हो सकता है पॉलिटिशियंस को भी इस चीज़ का डर हो, क्योंकि जहाँ कहीं पे भी गए हैं ये बात बिल्कुल आपकी सही है कि सभी लोग अपने आप को चंडीगढ़ से इमोशनली कनेक्टेड मानते हैं। तो कुछ लोग तो ये भी कह रहे थे अभी जैसे हमारा यहाँ पे फतेहाबाद बार में प्रोग्राम था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, तो वो भी कह रहे थे कि जी हमारे haryana और पंजाब की राजनीति खत्म हो जाएगी अगर चंडीगढ़ से हमारा वो कम हो गया। तो मैंने कहा कि इस लालच में शुरू के दिन से हिमाचल को भी तो मिली थी, उनकी तो नहीं खत्म हुई।
अब आपकी राजनीतिक तौर पर जो ये क्या डिमांड है कि चुनावी घोषणा पत्र में रखे या फिर लोग किस
बिल्कुल सर, सभी पार्टी से मेरी यही है कि अभी आगामी हमारे विधानसभा चुनाव में सभी पार्टियां अपने अपने मैनिफेस्टो में इसको लें। ये पब्लिक डिमांड हम जिस किसी के पास गए, एक सिंगल आदमी ने, मैं सबसे पहले जहाँ पे ही फ़ोन करती हूँ, जैसे फरीदाबाद के आदमी को फ़ोन किया, मैं उसको यूँ पूछती हूँ कि अगर ये राजधानी और हाईकोर्ट अगर आपके नज़दीक से आ जाए 150 किलोमीटर पे तो आपको कोई दिक्कत है? बोले जी ऐसा अगर कुछ हो गया तो मन की इच्छा हो जाएगी, ये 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 हो जाए तो बहुत बढ़िया है। किसी से भी आप यूँ पूछ के आप सीधा एक ही सवाल पूछो कि अगर ये आपके सौ डेढ़ सौ किलोमीटर नज़दीक आ जाएगी तो क्या होगा, तो एकदम से आप उनकी फील देखना कि वो कैसा फील करते हैं। तो सर दुखती रग तो है उनकी।
धन्यवाद मैम। हमारे साथ जो है वो Bimla Chaudhary थी, जिन्होंने एक मुहिम जो है वो शुरू की हुई है, उसकी वो संयोजक है।
Thank you sir.
पूरे haryana में अपनी इस मुहिम के तहत लोगों के बीच में जा रही है। मुहिम है कि अपनी राजधानी और अपना हाईकोर्ट अपनी धरती पर, यानी haryana की ज़मीन पर अपना हाईकोर्ट बने, haryana की ज़मीन पर अपनी राजधानी बने। इस मुहिम को लेकर लोगों के बीच में जा रही है। इनका यही कहना है कि राजनीतिक जो दल हैं उन्हें कहीं ना कहीं डर है, कि चिंता है कि उन्हें इसका राजनीतिक नुकसान ना हो, लेकिन इनकी मांग यही है कि अब जो विधानसभा का चुनाव जल्द haryana में होने जा रहा है उसको उसमें राजनीतिक दल इस मुद्दे पर अपनी स्थिति को स्पष्ट करें। अगर वो इसका समर्थन करते हैं तो इस मुद्दे पर वो अपने चुनावी घोषणा पत्र में या फिर चुनावी संकल्प पत्र में इसको शामिल करें। इसके अलावा इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ये लोगों की दुखती नश है और जहां भी जा रहे हैं इस मुहिम को लेकर पूरे प्रदेश में लोग जो हैं वो इसका समर्थन कर रहे हैं और लोगों की यही मांग है कि चंडीगढ़ से हटकर haryana की जो राजधानी है या फिर haryana का जो हाई कोर्ट है वो haryana की धरती पर होना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह, janta tv, चंडीगढ़।